osho एक अनोखे व कंट्रोवर्शियल गुरु हैं। उनके बहुत अधिक समर्थक हैं तो विरोधी भी। osho के समर्थक osho को अलग-अलग नाम से पुकारते हैं, जैसे दार्शनिक, संत, आचार्य, बुकमैन, फिलोसोफर, धर्मगुरु और कुछ लोग तो osho को भगवान भी मानते हैं। जबकि जो लोग osho के विरोधी हैं वो osho को सेक्स गुरु, पाखंडी या धर्म का दुश्मन भी कहते हैं। कौन है ये osho आचार्य rajneesh जी? आइए आज इस बारे में जानते हैं। 11 दिसंबर 1931 को मध्य प्रदेश के कुचवाड़ा में osho का जन्म हुआ और जन्म के समय में उनके माता-पिता ने उनका नाम chandra mohan jain रखा। माता-पिता बाबूलाल और सरस्वती जैन, जिनके osho को मिलाकर 11 बच्चे थे, आर्थिक रूप से बहुत गरीब थे, जिसकी वजह से osho का पालन पोषण ननिहाल में हुआ। एक ज्योतिषी ने osho की कुंडली को देखकर यह कहा था कि हर 7 साल में इस बच्चे की मृत्यु का योग है। osho बचपन से ही पढ़ने में इंटेलिजेंट और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ब्रिलियंट स्टूडेंट थे। उनकी इंटेलेक्चुअल स्किल बहुत हाई थी, जिसकी वजह से वो तर्क वितर्क में बड़े-बड़े लोगों को भी मात दे देते थे। इंटेलेक्चुअल होने की वजह से स्कूल के समय से ही osho डिबेट और कंपटीशन में पार्टिसिपेट किया करते थे और ऐसा कहा जाता है कि 18 वर्ष की उम्र में उन्होंने अपनी चेतना को जागृत कर लिया था और उनको ज्ञान की प्राप्ति हो गई थी। ज्ञान की प्राप्ति हो जाने के बाद भी osho ने अपनी शिक्षा को जारी रखा। 21 वर्ष की उम्र में सन 1951 में जबलपुर के एक कॉलेज से उन्होंने बीए की डिग्री हासिल की और फिर सागर यूनिवर्सिटी से एमए इन फिलोसफी किया। और 1951 में ही जब वो बीए की पढ़ाई कर रहे थे तो उन्होंने एक सर्वधर्म सम्मेलन में भाग लिया और सती प्रथा के विरुद्ध बोला, जिसकी वजह से वो बहुत अधिक चर्चा में आ गए। और फिर हिंदू वर्ल्ड कॉन्फ्रेंस में उन्होंने भारतीय ट्रेडिशन और मान्यताओं के विरुद्ध बोला, जिसकी वजह से बहुत सारे धर्मगुरु उनके विरोध में आ गए। फिर 1958 से 60 में osho आचार्य rajneesh के नाम से प्रचलित हुए और उसके बाद में उन्हें संपूर्ण भारतवर्ष में भ्रमण करके नव संन्यास की डेफिनेशन को लोगों को समझाना शुरू किया। 1968 में आचार्य rajneesh ने सेक्स के बारे में खुलकर बोला, जैसे सेक्स से समाधि, from sex to subconsciousness, free acceptance of sex, जिसकी वजह से उन्हें सेक्स गुरु कहा जाने लगा। 1971 में अब आचार्य rajneesh भगवान rajneesh के नाम से फेमस होने लगे। लाखों की संख्या में लोग उनके प्रवचन सुनने आने लगे। आचार्य rajneesh ने 100 से ज़्यादा मेडिटेशन के तरीके डेवलप किए। भक्तों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही थी। तो 1974 में भगवान rajneesh ने पुणे में अपना आश्रम स्थापित किया। 30,000 विजिटर हर साल आने लगे और 1984 तक rajneesh पुणे के आश्रम में ही रहे। ट्रेडिशन के अगेंस्ट और सेक्स पर बोलने की वजह से आश्रम की कंट्रोवर्सी तेजी से बढ़ने लगी, जिसकी वजह से ये कहा जाने लगा कि आश्रम में सेक्स और ड्रग्स का इस्तेमाल होता है, जिसकी वजह से सोशल और पॉलिटिकल दबाव उन पर बढ़ने लगा। तो 1981 में osho ने अमेरिका जाने का फैसला किया। अमेरिका की ओरेगन सिटी जो रेगिस्तान था, वहाँ पर 260 स्क्वायर किलोमीटर की जगह पॉलिटिकल लूपहोल के होते हुए खरीद ली गई। ओरेगन में सेल्फ इम्पोज्ड पब्लिक सोसाइटी की स्थापना करके माँ शीला को उसका सेक्रेटरी बना दिया और धीरे-धीरे हजारों की संख्या में लोग osho से जुड़ने लगे। ये कहा जाता है कि osho अमीरों के गुरु हैं, इसीलिए वहाँ के बड़े-बड़े बिल्डर, आर्किटेक्ट्स, डॉक्टर, इंजीनियर सभी osho के साथ जुड़ने लगे और धीरे-धीरे ओरेगन सिटी का वो छोटा सा क्षेत्र ओशोपुरम के नाम से प्रसिद्ध होने लगा। osho का नशा जब लोगों के सर चढ़कर बोलने लगा तो रोनाल्ड रीगन सरकार घबरा गई। osho एक समय में 100 से ज़्यादा रोल्स रॉय अपने पास रखते थे और वो ये चाहते थे कि उनके पास 365 रोल्स रॉयज हों ताकि वो हर रोज़ एक नई कार बदलें। 1984 में वहाँ की सरकार ने osho को गिरफ्तार कर लिया और गिरफ्तारी के बाद जब भी उनको कोर्ट या जेल ले जाया जाता था तो वहाँ लोग फूलों की वर्षा करते थे। अमेरिकन सरकार के दबाव की वजह से 21 देशों ने osho को वीज़ा देने से मना कर दिया। 14 नवंबर 1985 को osho भारत आ गए और माँ शीला यूरोप चली गई। भारत आने पर osho का हीरोज़ वेलकम हुआ। वो कुछ समय मनाली, फिर नेपाल, फिर 1987 में मुंबई और मुंबई से सीधा पुणे चले गए। osho जो मेडिटेशन कराते थे वो 5 स्टेजेस में होता था। पहली स्टेज 5 मिनट रैपिड ब्रीदिंग, मन शांत करने के लिए रैपिड ब्रीदिंग कराते थे। दूसरी स्टेज न्यू बॉर्न बेबी की तरह अगर आपका रोने का मन है तो रोना, चीखना, चिल्लाना, ये सारा होता था 5 मिनट। उसके बाद 10 मिनट का समय ऊपर नीचे कूदने के लिए, मतलब जैसे आपका मन हो आप लगातार अपने हाथ पैरों को ढीला छोड़कर तेजी से कूदते रहें। उसके बाद नेक्स्ट 5 मिनट आपको बिल्कुल शांत हो जाना है, बिल्कुल शून्य की तरह, ताकि आप अपने मन पर कंट्रोल कर सकें। उसके बाद 5वीं स्टेज में 15 मिनट का लाउड म्यूजिक डांस, और इस मेडिटेशन के लोग दीवाने थे। ऐसा कहा जाता है कि अमेरिकन सरकार ने osho को स्लो पॉइजन दिया था, जिसकी वजह से उनकी हालत दिन प्रतिदिन खराब हो रही थी। 18 जनवरी 1990 को स्वामी प्रेम अमृत ने एक सूचना दी कि osho के पूरे शरीर में दर्द है और उनकी हालत बिगड़ रही है, जिसकी वजह से वो मेडिटेशन के लिए नहीं आ पाएंगे। और 19 जनवरी 1990 को osho की रहस्यमय तरीके से मृत्यु हो गई। osho की आकस्मिक मृत्यु के राज से आज तक पर्दा नहीं हट पाया है। डॉक्टर गोकुल गोखानी का ये कहना है कि मुझे रात को आश्रम से कॉल आया कि osho की हालत ख़राब है, लेकिन आश्रम पहुंचने के बाद मुझे दो घंटे तक osho से मिलने नहीं दिया गया और बाद में मुझे खबर मिली कि osho की मृत्यु हो गई है, आप एक डेथ सर्टिफिकेट बना दें और उसमें हार्ट अटैक का जिक्र करें। osho की मृत्यु के बाद उनके आश्रम का संचालन उनके शिष्यों द्वारा किया जा रहा है और ये कहा जाता है कि आज 100 करोड़ रुपए से ज़्यादा की रॉयल्टी सीडी और बुक्स के माध्यम से आती है। बहुत सारे समर्थक और विरोधी होने के बाद भी ये कहा जा सकता है कि osho एक ऐसे व्यक्तित्व थे जिन्होंने पूरे विश्व में अपनी एक पहचान बनाई और लोगों को सोचने के लिए एक नया नज़रिया दिया। एक बात मैं आपसे कहूँगा, osho के बारे में अपने मन में कोई भी धारणा बनाने से पहले उनके कुछ प्रवचनों को सुने, उसके बाद निर्णय लें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।